Hello friends, I am your host Umair Farooqi और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। मैं अपनी पुरानी वीडियोस स्क्रॉल डाउन कर रहा था तो मैंने उसमें से एक चीज़ नोट की कि मैंने कुछ सीरीज़ शुरू तो की लेकिन उसे ख़त्म नहीं कर पाया मैं। तो उसमें से एक था Face Reading. तो उस Face Reading में जो चीज़ छूट गई थी वो थे आपके कान, आपकी गालें, आपका मुंह और आपके होंठ। ये किस शख्स के कैसे कैसे हों तो आप उसी शख्सियत के बारे में कैसे उसका अंदाज़ा लगा सकते। शुरू करते हैं पहले कानों से। तो ऐसे लोग जिनके कान छोटे हों और जो ये आपका दिमाग है इससे जुड़े हुए हों, यानी कि उनका ये ईयर लूप जो है ये फ्री नहीं है इसकी, तो ऐसे लोग जो हैं सेंसिटिव होते हैं, थॉटफुल होते हैं, अच्छे प्लानर होते हैं, हार्ड वर्किंग होते हैं और उसके साथ साथ ये लोग जो हैं प्यार में जल्दी पड़ जाते हैं और वक्त नहीं लगाते, ज़रा सोच समझ के फैसला नहीं करते। साथ में इनमें एक और भी इनका नेगेटिव ट्रेट कह लें या पॉजिटिव ट्रेट कह लें, ये हर एक कोई अपने पे किस तरह उसको ले। ये लोग बड़े इमेजिनेटिव होते हैं, इमेजिनेशंस में रहते हैं और उन इमेजिनेशंस के साथ साथ ज़्यादातर अपने पास्ट में रहते हैं। उस इनकी ज़्यादातर गुफ्तगू में पास्ट ही झलकेगा आपको अगर आप इस जैसे लोगों से बात करेंगे तो। और अब वो लोग जिनके कान बड़े हों और अब ये जो उनके एयर लूप्स हैं ये फ्री हैं, तो ऐसे लोग बड़े थॉटफुल होते हैं। इनकी जो अंडरस्टैंडिंग होती है वो बड़ी डीप होती है, इनकी जो ख्यालात होते हैं बड़े डीप होते हैं। ऐसे लोग जो हैं बड़े विजनरी होते हैं। इन लोगों के आइडियाज़ बहुत ज़रा हट के होते हैं। और चौथी बात इसमें यह कि ऐसे लोग जो है अच्छे एडवाइज़र और डिसीजन मेकर होते हैं जिस तरह जिस तरह उम्र में ये लोग बढ़ते जाते हैं और इनके साथ जो सर्कल में इनके लोग होते हैं उनके लिए भी ये लोग फ़ायदे का बाइस होते हैं, उन लोगों को अच्छे मशवरे और उनकी फैसला साजी करने में भरपूर मदद करते हैं। और उसके साथ साथ ये लोग ऑप्टिमिस्टिक भी होते हैं। अब हम बात करेंगे ऐसे कान जो भरे भरे होते हैं। ऐसे लोग बहुत खुश मिजाज किस्म के होते हैं और उन लोगों को महारत होती है एक चीज़ में, वो ये कि वो रिलेशनशिप्स और फाइनेंशियल मैटर्स में उसको मेंटेन करने में, उसको इंक्रीज करने में, उसको बढ़ाने में बहुत इनको महारत होती है। और अब लास्ट बात, ऐसे लोग जो, जो जिनके कान थोड़े बाहर की तरफ ऐसे होते हैं, ऐसे ऐसे होते हैं, इनके कान की तरफ बाहर की तरफ होते हैं, लाइक आमिर खान। तो ऐसे लोग बहुत क्रिएटिव होते हैं और बड़े पोलाइट और अच्छी गुफ्तगू करने वाले होते हैं, लेकिन उसके साथ साथ इनका माइंड बहुत तेज होता है। They are very sharp from here. और इनमें एक होता है कि बात कि हमेशा ये लोग जो हैं मैजिक की तलाश में होते हैं। कोई भी काम करें उसमें मैजिक ढूंढते हैं। मैजिक से मुराद ये नहीं कि आप वो जादू टोने की तरफ बात ले जाएं, मैं जादू वगैरह की बात नहीं कर रहा। मेरी सेंस है कि ऐसे लोग जो है अपने काम में ढूंढते हैं कि इसमें जादू हो जाए और ये चीज़ बहुत एक्सीलेंट निकल के आए, किसी भी फील्ड में हो।
तो ये थे बेसिकली सारे जो कान और उनसे रिलेटेड लोगों की पर्सनालिटीज। अब हम आगे चलते हैं और हम बात करेंगे mouth और Lips पे। ऐसे लोग जिनका mouth बड़ा होता है वो लोग बहुत ज़्यादा बात करने वाले होते हैं और उसके अलावा वो लोग एम्बिशियस भी बहुत होते हैं, ऑप्टिमिस्टिक नेचर होती है उन लोगों की। और इसके अलावा वो लोग जो हैं अच्छे बिजनेसमैन भी हो सकते हैं क्योंकि because of they can talk so much and good communication skills होते हैं उन लोगों के पास। अब ऐसे लोग जिनका छोटा मुंह होता है वो लोग आ, कम बात करने वाले होते हैं, उनका सर्कल बहुत लिमिटेड होता है, वो इंट्रोवर्ट टाइप होते हैं, अपनी गुफ्तगू में बहुत कॉशियस केयरफुल होते हैं और वो बहुत आ, ये सोच समझ के बात करते हैं कि मैंने कितनी बात करनी है और कितनी बात नहीं करनी। अब हम आते हैं होंठों की तरफ। आ, तो ऐसे लोग जिनके होंठ मोटे हों वो लोग जो है बड़ी प्लेफुल पर्सनालिटी के होते हैं, बड़े पैशनेट एंड कंपैशनेट होते हैं। ऐसे लोग जिनके होंठ बारीक हों उनके साथ एक प्रॉब्लम होती है कि वो अपनी इनर मोस्ट फीलिंग्स के किसी के साथ शेयर नहीं करते और उसको हमेशा छुपा के रखते हैं और आ, उनको पसंद भी नहीं होता कि वो आ, किसी के साथ अपनी इनर मोस्ट फीलिंग्स शेयर करें। ऐसे लोग अब आ जाते हैं कि जिनकी होंठों की थिकनेस एक जैसी हो। अब जिन लोगों की होंठों की थिकनेस एक जैसी होती है वो बहुत लविंग, केयरिंग, ऑनेस्ट और बहुत अच्छे कम्युनिकेटर होते हैं, बड़े अच्छे निगोशिएटर होते हैं और उनके आइडियाज़ में बड़ी इंडिविजुअलिटी होती है। अब आते हैं कि ऐसे लोग जिनके ऊपर वाले होंठ जो हैं वो थिन हो और नीचे वाला होंठ थिकर हो, लाइक ऊपर वाला बारीक नीचे वाला मोटा, तो ऐसे लोग जो होते हैं बड़े ऑप्टिमिस्टिक एंड कॉर्डियल रिलेशनशिप्स बनाते हैं, बड़े सेंशुअल होते हैं एंड क्रिएटिव होते हैं। और इनमें एक प्रॉब्लम ये होती है कि ये लोग जो भी इनके साथ कुछ भी करे तो उसका ये रिटर्न उतना नहीं दे पाते, क्योंकि इनमें ये वो कैपेसिटी नहीं होती कि वो उतना दे पाए। यानी कि अगर इन अदर वर्ड्स मैं इसको और तरीके से एक्सप्लेन करूँ तो मैं ये कहूँगा कि ये लोग अच्छे गिवर नहीं होते, ये अच्छे टेकर होते हैं। अब इसके रेसिप्रोकेटली जो लोग उनके अपर लिप जो है वो थिकर हो और लोअर लिप थिनर हो, ऐसे लोग बहुत अच्छे गिवर होते हैं। उसको ऊपर वाले ने बनाया ही इसलिए है कि वो लोगों को बांटें, गिव करें। हम अब चलते हैं अपने आखिरी सेक्शन में जिस, जिसमें हम बताएंगे cheeks के बारे में। तो पहले हाई चीक बोन्स, ऐसे लोग जिनकी हाई cheeks बोन हो। अब हाई cheeks बोन में जाने से पहले ये पता होना चाहिए कि हाई cheeks बोन पता कैसे लगेगा। तो उसमें यह कि आप अपने आ, अपने नाक को के को हाफ करें और इस पैरेलल एक उंगली लेके जाएं अगर आपकी उंगली की यहाँ पहुँचते हुए आपको ये पता लगे कि आपको हड्डी महसूस हो रही है तो आपकी हाई cheeks बोन है। अगर आपकी हाई cheeks बोन हो तो आप एक बहुत प्राइवेट पर्सन है। प्राइवेट पर्सन से क्या मतलब है कि आपको अपनी प्राइवेट लाइफ किसी के साथ खास शेयर करने का कोई शौक नहीं होता। आप अपने और अपने बारे में बात करना भी आपको पसंद नहीं होता। इसके अलावा आप लोग जो हैं वो हाईली एम्पैथेटिक होते हैं और ऊपर वाले की तरफ से आपको कुछ खास इंट्यूटिव गिफ्ट्स मिलते हैं और आपके लिए रिकमेंडेड है कि आप लोग अपने उन इंट्यूटिव गिफ्ट्स को यूज़ करें और अपने गट पे बिलीव करते हुए आगे बढ़ें। और इसके अलावा जो लोगों की फ्लैट cheeks होती हैं, अब फ्लैट cheeks कैसे पता लगेगा? फ्लैट cheeks ऐसे पता लगेगा कि वही सेम फार्मूला कि आपने इसको हाफ करना है और देखना है कि आप लेके जाना है और आप देखते हैं कि आपको यहाँ पे हड्डी महसूस होती है कि नहीं होती। अगर आपको यहाँ हड्डी महसूस नहीं होती तो आपकी फ्लैट cheeks हैं। अगर आपकी फ्लैट cheeks हैं तो फिर आप लोग बहुत पोलाइट नेचर के होते हैं। ऐसे लोग और उनको उनकी गुफ्तगू में बड़ी पोलाइटनेस होती है। उसके साथ साथ ये लोग बहुत शाय होते हैं, लेकिन इनमें एक आ, जिससे ये लोग अक्सर प्रॉब्लम में आते हैं वो ये होता है कि ये लोग अपनी इनर फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने में बहुत देर लगा देते हैं और उसमें जब वो एक्सप्रेस करने का वक्त होता है तब कर नहीं पाते और अक्सर जब वक्त गुजर जाए तो ये फिर रिग्रेट और गिल्ट में रहते हैं। तो ऐसे लोग, अब ऐसे लोग जिनके प्लम्पिश cheeks होते हैं, प्लम्पिश cheeks से क्या बनाते हैं? ऐसे लोग जिनके cheeks ये जो होते हैं ये भरे भरे हों। जिन लोगों के ये cheeks भरे भरे होते हैं वो लोग बड़े लाइट हार्टेड होते हैं और बड़ी प्लेफुल पर्सनैलिटी होती है उनकी। उसके साथ साथ वो लोगों का सेंस ऑफ ह्यूमर जो है बहुत आउट क्लास होता है। इसके अलावा ऐसे लोग जिनकी ब्लिमिशिस चीज होती है, अब ब्लिमिश से क्या मुराद है? ये चीज का cheeks का ये जो हिस्सा है ये इस पे कुछ स्कार्स हों, कुछ पिंपल्स हों, कुछ निशान पड़ जाए जिनको urdu में छाइयाँ भी बोलते हैं, जब इन लोगों की ऐसा हो जाए तो इन लोगों को फर्स्ट ऑफ ऑल अपना डाइजेस्टिव सिस्टम चेक करना चाहिए। अगर इनका डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक है, यानी कि इनको हेल्थ हैजर्ड इससे रिलेटेड कुछ नहीं है, तो फिर इनके अंदर एक इशू है, वो है inability to digest their emotions. वो अपने इमोशंस को प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे। तो इन लोगों को चाहिए कि ये लोग अगर जिस जैसे भी इमोशंस में है, इनको हाईली रिकमेंडेड है या चीज़ों को इग्नोर करें या फिर सब्र कर लें या फिर प्रॉपरली कोई तरीके से एक्सप्रेस कर दें। तो ये जो मेरी वीडियो थी इसमें मैंने सब चीज़ एक्सप्लेन कर दी, लाइक कान, आपके होंठ, आपका मुंह, आपके cheeks, क्योंकि मैंने वो वीडियोस का जो सेक्शन था वो कंप्लीट कर दिया। मैं इस वीडियो को जब लोड करूंगा तो उसके साथ वो पिछला भी लोड कर दूंगा ताकि आप एक पूरी कंपैक्ट सीरीज देख सकें। तो होपफुली आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो काइंडली चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और अपने कमेंट्स भी दें ताकि कि मैं किस तरह मजीद इस चीज़ को इम्प्रूव करूँ, अपना फीडबैक यानी कि मुझे दें। तो होपफुली मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में।